नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, Apple ने iOS 17 के डेवलपर बीटा 3 को दोबारा से रिलीज कर दिया है और इस वीडियो में हम देखेंगे कि iOS 17 beta 3 के इस री रिलीज में हमें क्या Changes या बग फिक्सेस देखने को मिलते हैं। मेरा नाम है सिद्धार्थ और आप देख रहे हैं TechnoAddictsIndia. Apple ने यहाँ पर iOS 17 beta 3 के री रिलीज के साथ साथ iPadOS 17 beta 3, macOS 14 beta 3, watchOS 10 beta 3 और tvOS 17 beta 3 को भी री रिलीज किया है। चलिए अब देखते हैं इस अपडेट के फाइल साइज को। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस अपडेट का फाइल साइज मेरे इस iPhone 14 Pro Max में है 377 MB। तो ये ज़्यादा बड़ा अपडेट फाइल साइज यहाँ पर नहीं हमें देखने को मिल रहा है। अब इस iOS 17 beta 3 के री रिलीज होने के मुझे दो रीजंस लगते हैं। सबसे पहला रीज़न ये है कि लास्ट ईयर भी iOS 16 के बीटा 3 को री रिलीज किया था और उसके फर्मवेयर वर्जन को चेंज करके सेम कर दिया गया था उस वर्जन से जो कि पब्लिक बीटा में रिलीज हुआ था, और वो public beta same day release हो गया था। और मुझे लगता है कि iOS 17 beta 3 के री रिलीज का एक रीज़न ये भी है। अगर हम इस वर्जन के फर्मवेयर नंबर को देखें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस फर्मवेयर वर्जन का नंबर है two one A five two seven seven J. iOS 17 के बीटा 3 के फर्स्ट वर्जन का नंबर भी यही था, बस लास्ट में इस लेटर को चेंज करके अब J कर दिया गया है। और मुझे लगता है कि यही फर्मवेयर वर्जन हमें यहाँ पर iOS 17 के पब्लिक बीटा वर्जन में भी देखने को मिलेगा, जो कि बहुत जल्दी मुझे लगता है कि रिलीज हो जाएगा। और दूसरा रीज़न इस री रिलीज का मुझे लगता है कि कल Apple ने यहाँ पर iOS 16.5.1 में एक सिक्योरिटी अपडेट किया था, तो मुझे लगता है कि iOS 17 के बीटा 3 में उस सिक्योरिटी अपडेट को यहाँ पर पैच किया गया है और वो भी एक रीज़न हो सकता है iOS 17 beta 3 के इस री रिलीज का। इसके अलावा यहाँ पर हमें iOS 17 के बीटा 3 में कोई और चेंज देखने को नहीं मिलते हैं इस री रिलीज में। हालांकि इस वर्जन में मैंने कुछ बग फिक्स नोटिस किए हैं। सबसे पहला बग जो यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा था वो था कि यहाँ पर हमारे कोई अनलॉक का आइकन अपने फ़ोन में देखने को मिल रहा था जब हमारा फ़ोन अनलॉक हो जाता था उसके बाद भी। अब iOS 17 beta 3 के इस री रिलीज़ के बाद ये आइकन मुझे देखने को नहीं मिल रहा है, तो लगता है कि इस बग को Apple ने यहाँ पर फिक्स किया है। इसी के साथ साथ मुझे अपने फ़ोन में यहाँ पर बैटरी विजिट में भी एक बग देखने को मिल रहा था, जिसमें हमें यहाँ पर इस तरीके से टेक्स्ट ओवरलैप देखने को मिल रहा था। इस टेक्स्ट ओवरलैप के बग को भी लगता है Apple ने यहाँ पर फिक्स कर दिया है और अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि बैटरी विजिट में अब यहाँ पर टेक्स्ट हमें ठीक से डिस्प्ले हो रहा है। इसके अलावा एक बग मुझे यहाँ पर देखने को मिल रहा था कंट्रोल सेंटर से रिलेटेड, जिसमें मुझे यहाँ पर अपने कंट्रोल सेंटर में इस तरीके की ब्लैंक स्पेस देखने को मिल रही थी। लेकिन अब अगर यहाँ पर मैं देखूँ अपने फ़ोन में तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कंट्रोल सेंटर में ये ब्लैंक स्पेस देखने को नहीं मिल रही है। तो इस बग को भी मुझे लगता है iOS 17 beta 3 के इस रिलीज में फिक्स किया गया है। इसके अलावा एक इशू यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा था स्पॉटलाइट सर्च में कीबोर्ड से रिलेटेड। जब हम अपने फ़ोन के स्क्रीन पे इस तरीके से ड्रैग डाउन करते हैं तो हमारा एक स्पॉटलाइट सर्च ओपन हो जाता है और ये कीबोर्ड ओपन होता है। iOS 17 के बीटा टू और बीटा थ्री में मुझे यहाँ पर इस कीबोर्ड के ओपनिंग में लैग देखने को मिल रहा था। ये लैग अभी तक तो मुझे यहाँ पर इस री रिलीज में देखने को नहीं मिला है, लेकिन मैंने ये नोटिस किया है कि ये लैग थोड़ी देर में यहाँ पर हमारे को देखने को मिलता है सॉफ्टवेयर के इंस्टॉलेशन के बाद। तो देखना ये होगा कि इस री रिलीज में इस बग को यहाँ पर फिक्स किया गया है कि नहीं। इसके अलावा कुछ यूजर्स को अपने फ़ोन में यहाँ पर iphone स्टोरेज में भी काफ़ी ज़्यादा इश्यूज देखने को मिल रहे थे। कुछ लोगों ने हमें यहाँ पर बताया था कि उनको अपने फ़ोन में यहाँ पर सिस्टम डेटा काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मुझे भी अपने फ़ोन में यहाँ पर सिस्टम डेटा करीब अट्ठाईस जी बी का देखने को मिल रहा है, जो कि थोड़ा सा ज़्यादा है मेरे हिसाब से। तो लगता है कि iphone स्टोरेज के इशू को अभी यहाँ पर रिजॉल्व नहीं किया है इस री रिलीज में apple ने। इसके अलावा अगर मैं यहाँ पर apple के रिलीज नोट्स पे नज़र डालूं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि apple ने यहाँ पर इस री रिलीज से रिलेटेड कोई भी नए रिलीज नोट्स इशू नहीं किए हैं। यहाँ पर हमें iOS 17 और iPadOS 17 Beta 3 से रिलेटेड रिलीज नोट्स देखने को मिलते हैं, जो कि लास्ट वीक जो रिलीज हुआ था उसके हैं। एक बग जो मुझे यहाँ पर iOS 17 के बीटा 3 में देखने को मिल रहा था, वो मिल रहा था इस कॉन्टैक्ट विजिट से रिलेटेड। अगर हम अपने कॉन्टैक्ट विजिट के ऊपर यहाँ पर प्रेस करके रखते हैं और उसके बाद अगर इस एडिट विजिट वाले ऑप्शन में जाते हैं तो हमें ये ऑप्शन देखने को मिलते हैं। यहाँ पर अगर हम कॉन्टैक्ट के सामने इस नाम के ऊपर यहाँ पर टैप करते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस तरीके का एरर हमें देखने को मिलता है। ये एरर अभी हमें यहाँ पर इस री रिलीज़ के बाद भी देखने को मिल रहा है। तो अभी इस इशू को apple ने यहाँ पर फिक्स नहीं किया है। अगर मैं बात करूँ बैटरी परफॉर्मेंस की, तो बैटरी परफॉर्मेंस यहाँ पर मुझे अभी भी यहाँ पर एवरेज देखने को मिल रही है यहाँ पर iOS 17 के बीटा 3 में। यहाँ पर अगर मैं अपने फ़ोन में बैटरी हेल्थ को देखूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे फ़ोन की बैटरी हेल्थ यहाँ पर हमें 97% देखने को मिल रही है। और अगर मैं यहाँ पर लास्ट टेन डेज़ की बैटरी परफॉर्मेंस पे नज़र डालूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर ट्यूसडे को मुझे स्क्रीन एक्टिव टाइम मिला था फाइव आवर्स टू मिनट का और आइडल टाइम मिला था वन आवर फोर्टी थ्री मिनट का, जिसमें मैंने करीब अपने फ़ोन की सिक्सटी परसेंट बैटरी यूटिलाइजेशन की थी। और मंडे को मुझे यहाँ पर स्क्रीन एक्टिव टाइम मिला था एट आवर सिक्सटीन मिनट का और स्क्रीन आइडल टाइम मिला था वन आवर फोर्टी फाइव मिनट का, जिसमें करीब मैंने अपने फ़ोन की फिफ्टी परसेंट बैटरी यूटिलाइजेशन की थी। तो यहाँ पर कभी तो मुझे अच्छी बैटरी परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है और कभी यहाँ पर बैटरी परफॉर्मेंस काफ़ी ख़राब देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर एक मिक्स सी बैटरी परफॉर्मेंस मुझे अपने फ़ोन में देखने को मिल रही है iOS 17 के बीटा थ्री में अभी तक। अब iOS 17 beta 3 के इस री रिलीज़ में मुझे नहीं लगता कि हमें बैटरी परफॉर्मेंस में कोई खास इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगी। लेकिन अगर मैं बात करूँ ओवरऑल परफॉर्मेंस की, तो ओवरऑल परफॉर्मेंस में मुझे यहाँ पर हल्का सा इंप्रूवमेंट देखने को मिला है iOS 17 beta 3 के इस री रिलीज़ में। यहाँ पर कुछ बग्स को apple ने फिक्स कर दिया है और अब हमें काफ़ी कम बग्स देखने को मिल रहे हैं इस रिलीज़ में। अब बात कर लेते हैं iOS 17 के रिलीज शेड्यूल के बारे में। तो iOS 17 beta 3 का री रिलीज़ हमें यहाँ पर 11 जुलाई को देखने को मिला है और मुझे लगता है या तो हमें आज या फिर इसी वीक हमें यहाँ पर iOS 17 का पब्लिक बीटा देखने को मिलना चाहिए और नेक्स्ट वीक हमें यहाँ पर iOS 16.6 का रिलीज कैंडिडेट वर्जन देखने को मिलना चाहिए। तो दोस्तों ये थे वो कुछ Changes और बग फिक्सेस जो यहाँ पर हमें iOS 17 के बीटा 3 के री रिलीज में देखने को मिलते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों और परिवार के लोगों के साथ शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे जब भी हमारा कोई नया वीडियो आए तो आपको उसकी जानकारी मिल सके। धन्यवाद।